हाय नमस्कार, मेरा नाम दिनेश और आप देख रहे हैं Toksiya Training यूट्यूब चैनल। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम मोबाइल कैमरे की गुप्त सेटिंग के बारे में जानेंगे, ताकि आप कभी भी वीडियो रिकॉर्ड करो तो आपको कोई भी परेशानी ना हो और आपकी वीडियो प्रोफेशनल लगे। दोस्तों ऐसे बहुत सारे लोग होते हैं जिनको मतलब कैमरे की सेटिंग के बारे में नहीं पता होता है कि आईएसओ क्या होता है, इसमें बिट रेट क्या होती है, फ्रेम रेट क्या होती है, शटर स्पीड कितनी रखनी चाहिए,
डे या नाइट में अगर आपको शूट करना है तो उसकी क्या सेटिंग रखनी है। ऐसी बहुत सारी सेटिंग है जो आपको मैनुअल करनी होती है। दोस्तों जो फ़ोन आप यूज़ कर रहे हो उसमें जो ओरिजिनल कैमरा आता है उसमें ज़्यादा सेटिंग होने का ऑप्शन आपको नहीं मिलता है, इसलिए आपको गूगल प्ले स्टोर पर ओपन कैमरा ऐप को डाउनलोड करना है। ये बिल्कुल फ्री है, इसका कोई पैसा नहीं देना है। इसके अंदर आप मन चाही कस्टम सेटिंग कर सकते हो, जैसे प्रोफेशनल लेवल के कैमरे में कस्टम सेटिंग होती है वो सेटिंग सारी आप इस ऐप के अंदर कर सकते हो और उसके बाद में आप एक प्रोफेशनल लेवल की वीडियो को भी शूट कर सकते हो। तो ये सारी सेटिंग कैसे की जाती है, बस वीडियो एंड तक देखते रहिए और कुछ नई जानकारी सीखते रहिए। और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखा है उनका बहुत बहुत धन्यवाद। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को जरूर दबा लीजिए, क्योंकि एडिटिंग से रिलेटेड हमारे चैनल पर काफ़ी एडवांस वीडियो आती रहती है। तो फिर शुरू करते हैं आज की ये वीडियो।
तो दोस्तों गूगल प्ले स्टोर पर ओपन कैमरा इंटर करोगे तो आपको ये वाली ऐप मिल जाएगी, इसको डाउनलोड कर लीजिए। उसके बाद में जैसे ही आप ओपन करते हो तो फर्स्ट इंटरलुक आपको इस प्रकार से दिखाई देगा। दोस्तों बड़ा प्यारा इंटरलुक है, इसमें आपको मैनुअल सेटिंग ऑन रिकॉर्डिंग मिल जाती है। आप रिकॉर्डिंग करते समय सारी सेटिंगों को यूज में ले सकते हो, बहुत ही ईजी तरीका है। दोस्तों सबसे पहले आपको ऊपर दिखाई देता है, यहाँ पर आपकी जो भी फोटो या वीडियो रहती है वो मतलब आप यहाँ से डायरेक्ट प्रीव्यू करके देख सकते हो या अपनी फ़ोन की गैलरी या वीडियो में जाकर देख सकते हो। ये ऑप्शन है आपको मतलब रियल कैमरा करने का और बैक कैमरा करने का, तो ये हो गया। उसके बाद में यहाँ से आप वीडियो को रिकॉर्डिंग कर इजीली इसको ऊपर क्लिक करके स्टॉप कर सकते हो। उसके बाद में यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाता है जो मतलब फ़ोटो खींचने का, तो कैमरा हो जाता है। अभी ये वीडियो रिकॉर्डिंग हो रही है। उसके बाद में यहाँ पर आपको ऑप्शन मिलता है जूम का। जूम का बहुत ही अच्छा ऑप्शन है, इनको आप अगर पकड़ कर इस तरीके से लाएंगे तो बहुत ज़्यादा जूम कर सकते हो और आपका जितना कैमरा अच्छा है उतनी क्वालिटी अच्छी आएगी। नीचे आपको प्लस माइनस करके भी आप जूम इन और आउट कर सकते हो। तो दोस्तों नीचे वाला ऑप्शन को जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो ये हो जाता है मतलब आपको यहाँ पर फेस डिटेक्टर, जो आपको ये येलो कलर की जो लाइन दिखाई दे रही है ये फेस डिटेक्ट करता है। इसको जैसे ही मैं यहाँ से ऑफ करता हूँ तो ये हट जाता है। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद में है नेक्स्ट स्टेप की अगर बात करें तो ये बहुत ही कमाल का फीचर्स है। इसमें आपको मतलब मैं लॉक करके दिखाता हूँ, अभी जो यहाँ पर लाइट कम है तो मैं यहाँ पर लॉक कर दिया हूँ, तो ये एक्सपोजर है, मतलब इतनी लाइट को ये कैचअप कर लिया है। अब जैसे ही मैं ज़्यादा लाइट की तरफ लेके जाऊँगा तो ये देखो मतलब इस तरीके से आपको दिखाई देता है। दोस्तों इसमें क्या होता है, जैसे मान लो फॉर एग्जांपल यहाँ पर आपका क्रिएटर्स है, तो आपके क्रिएटर्स के ऊपर या तो उसकी ड्रेस क्लियर नहीं दिखाई देगी या फिर उनका जो बैकग्राउंड है तो बैकग्राउंड आपको इस तरीके से दिखाई देगा। तो एक बार देखो मैं इस लॉक को हटाता हूँ, तो जैसे मैंने लॉक को हटा दिया तो ये देखो बैकग्राउंड क्लियर आ गया है, बिल्कुल ही अच्छा हो गया है। अब मैं इसको मतलब जितनी लाइट को मुझे कैचअप करना है तो मैं यहाँ पर लॉक कर देता हूँ। लॉक करने के बाद में मैं जैसे ही यहाँ पर लाता हूँ तो हमारा जितना भी एरिया है वो एकदम क्लियर दिखाई देता है। लेकिन जैसे ही मैं कम लाइट की तरफ आऊँगा तो यहाँ पर देखो ये कुछ नहीं दिखाई दे रहा है, तो यहाँ पर एक्सपोजर कम हो गया। चलो मैं इस लॉक को फिर से हटाता हूँ, तो मैंने लॉक हटाया तो ये मतलब ऑटोमेटिक हो गया। अभी मैंने लॉक नहीं लगाया है। अब देखो मैं आपको इस तरीके से दिखाता हूँ, तो ये मतलब ऑटोमेटिक कैचअप कर लेता है कि हमारे को कितना एरिया सेट करना है। लेकिन दोस्तों ये चीज़ें आपको ज़रूर यूज़ करनी है, आपको लॉक लगाना है कि जैसे कई बार आप क्या होता है, जैसे मान लो कि आपने इतनी लाइट सेट किया या सेट नहीं भी किया, तो मतलब ऐसे हुआ कि यहाँ पर चलो ये अच्छा दिखाई दे रहा है, तो ये मतलब आपका क्रिएटर्स है तो आपका क्रिएटर इस तरीके से आ रहा है। लेकिन जैसे ही आपका क्रिएटर धूप में आ जाता है या फिर लाइट का बल्ब जलता है या एलईडी जलती है, तो उसमें आपका जो बैकग्राउंड एरिया रहता है वो मतलब क्लियर नहीं दिखाई देता है, उसमें मतलब कलर्स अच्छे नहीं रहते, या फिर जो जो भी मोमेंट आप जिसकी भी फ़ोटो खींचते हो तो उसकी ड्रेस का कलर भी फॉल्ट हो जाता है। तो इसलिए आपको मतलब लॉक कर लेना है कि जैसे मान लो यहाँ पर आपने लॉक किया है, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर आपने लिया कि ये बाहर की लाइट में कर रहे हैं या फिर आप नाइट में कर रहे हैं, नाइट में जितनी लाइटें यूज़ हो रही है उसको अगर आपने सेट कर लिया है, सेट करने के बाद में फिर आप जितनी भी जिस तरीके से रिकॉर्डिंग करोगे तो वो बिल्कुल क्लियर दिखाई देगी, क्योंकि आपने ये फिक्स कर लिया है। अगर इस एरिया में अगर आपका कोई भी क्रिएटर्स रहेगा जो भी रहेगा तो उनकी ये बिल्कुल क्लियर अच्छी तरीके से आ जाएगा। अगर नाइट में जब भी आपको यूज़ करें तो इस फीचर्स को आप ज़रूर यूज़ कीजिए ताकि आपको बहुत ज़्यादा हेल्प होगी। अगर एक दो बार आप यूज़ करोगे तो आपको ये चीज़ बहुत अच्छी तरीके से समझ आ जाएगी। उसके बाद में ऊपर वाले ऑप्शन की अगर बात करें तो सेम वही सिस्टमेंट इसमें है। इसमें भी हम अपने एक्सपोजर को है वो मतलब बिल्कुल कम बत्ती ज़्यादा कर सकते हैं। कितनी भी लो लाइट हो, कितनी भी कम लाइट हो, उसमें भी आप इसकी लाइट बढ़ाकर कम करके ज़्यादा करके जितना आपको क्लियरिटी लगे उस जगह से आप इनको यूज में ले सकते हैं। एक बार आप यूज करोगे तो आपको बहुत ही इजी तरीके से समझ में आ जाएगी। तो उसके बाद में इस वाले ऑप्शन पर हम क्लिक करते हैं, तो जैसे ही हम क्लिक करते हैं तो आपको ऊपरी ऊपर एलईडी लाइट का मिलता है। अगर आप एलईडी लाइट को ऑन करना चाहते हो तो यहाँ पर कर सकते हो, ऑफ करना चाहो तो यहाँ पर कर सकते हो। यहाँ पर है मैक्रो लेंस का और यहाँ से आप इनको ऑटो एडजस्ट कर सकते हो। यहाँ पर अगर आप वीडियो को कंटिन्यू रखना चाहते हो तो कर सकते हो ये। तो यहाँ पर आपको रेजोल्यूशन मिल जाती है। रेजोल्यूशन जितनी आपका फ़ोन सपोर्ट करता है, H D full H D जितना भी आप टू के फोर के तक रिकॉर्ड कर सकते हो। उसके बाद में स्पीड का है, अगर आप वीडियो में स्पीड या स्लो मोशन डालना चाहते हो तो वो ले सकते हो। यहाँ पर आपको टाइम मिल जाता है, पाँच सेकंड सात सेकंड जितने का भी आपको टाइम सेट करना है तो वो कर सकते हो। वो जब काम आएगा, जैसे आपने यहाँ से वीडियो प्ले किया, प्ले करने के पाँच सेकंड का डाला तो पाँच सेकंड बाद में ये रिकॉर्डिंग शुरू हो जाती है। उसके बाद में रिपीट का है, यहाँ पर ग्रिड वाला ऑप्शन है, तो ये बहुत ही काम का है। चलो मैं इसको ग्रिड करता हूँ। तो मैंने एक बार किया तो दोस्तों ये क्या है कि ये चीज़ आपको कब काम आती है, जैसे मान लो आपका कोई क्रिएटर है या मतलब अभी आपको ये दीवार दिखाई दे रही है, ये दीवार यहाँ से यहाँ जा रही है, तो अब हमारे को कोई क्रिएटर लेना है तो अब जो हमारी ये लाइन है इस लाइन को हम इस तरीके से मैच कर लिया, तो अब हमारे को पता चलता रहेगा कि, कि जो क्रिएटर है वो सीधा खड़ा है या टेढ़ा खड़ा है। तो हमारा देखो इस तरीके से कैमरा आता है, तो मतलब कैमरे का मूवमेंट का हमारे को नहीं पता चलता है। तो ये चीज़ आप ज़रूर यूज़ कीजिए ताकि आपको पता रहेगा। ये चीज़ अगर आप वीडियो रिकॉर्ड करेंगे तो आपकी वीडियो में ये लाइन नहीं दिखाई देगी। बहुत सारे लोगों को शंका रहती है कि ये लाइन वीडियो में भी आ जाएगी। आप जब भी आपकी वीडियो आएगी वो वीडियो में ये लाइन नहीं आएगी, सिर्फ आपको ये कैमरे पर ही शो कर रहा है। जैसे यहाँ पर ये बटन दिखाई दे रहे हैं उसी तरीके से ये लाइन है, आपकी वीडियो सिंपल रहेगी, कोई भी दिक्कत नहीं है। चलो हम फिर इसके ऊपर वापस चलते हैं। तो उसके बाद में आपको बैलेंस का मिलता है, जैसे वाइट बैलेंस, इसके अंदर आपको अलग-अलग तरह के ऑप्शन मिलते हैं। जैसे मान लो कि इनके अंदर जैसे आप देखेंगे तो जो कलर भी यदि आपको लेना होता है, मतलब कोई शॉर्ट फिल्म या मूवी इस तरह के सीन्स होते हैं जो हमारे को लेना होता है कलर ग्रेडिंग के हिसाब से, तो वो आप इनको यूज में ले सकते हैं। उसके बाद में सीन मोड, तो ये चीज़ आपको बहुत ज़्यादा यूज में लेनी है दोस्तों। जैसे मान लो कि हमारे को एक्शन सीन लेना है तो आपको एक्शन सीन के ऊपर टिक कर लेना है। ये चीज़ क्या होती है, जैसे मान लो कोई लड़ाई हो रही है, फाइट हो रही है, तो उसमें क्या कि जो भी क्रिएटर रहते हैं उनके मतलब फास्ट फास्ट मूवमेंट होते हैं, तो वो चीज़ आप ज़रूर यूज़ कीजिए। जैसे मान लो फॉर एग्जांपल यहाँ पर नाइट मोड है, अगर आप नाइट में वीडियो शूट कर रहे हो तो यहाँ पर आप ओके कर दीजिए, तो मतलब कैमरे को पता चलता रहेगा कि अभी नाइट है, तो नाइट के अंदर लाइटों का औरों का इन चीज़ों का ये ऑटोमेटिक एडजस्ट कर लेता है। तो ये चीज़ें आप ज़रूर यूज़ कीजिए जब भी आप वीडियो रिकॉर्ड करो, तो डे नाइट का ये सारी चीज़ें आप सेट कर सकते हो। अब आते हैं हम अपनी मेन सेटिंग के ऊपर। तो मेन सेटिंग के ऊपर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में ऊपर ही ऊपर आपको मिलता है फेस डिटेक्शन का, तो ये आप ऑन रखिए। जो भी मतलब आपका फेस डिटेक्ट है ये ऑटोमेटिक करता रहेगा। यहाँ पर वही टाइमर का मिल गया है तो वो हो गया। उसके बाद में है मोर कैमरा कंट्रोल ऑप्शन, तो इसके ऊपर हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आपको सिर्फ एक ऑप्शन अच्छा मिलता है, ब्लूटूथ रिमोट कंट्रोल। अगर आप इनका ब्लूटूथ से कनेक्ट कर सकते हो। नॉर्मल जैसे यहाँ से इनेबल करोगे तो जो भी मतलब ब्लूटूथ से आप इसको रिमोट की तरह कंट्रोल कर सकते हो। उसके बाद में है कैमरा प्रीव्यू, तो जो भी चीज़ें आपको स्क्रीन पर आइकन शो करवाना है तो उनको आप यहाँ से चेक एंड चेक कर सकते हो। चलो हम इसको बैक करते हैं। उसके बाद में वही सिस्टमेंट यहाँ पर है ऑन स्क्रीन यूआई, तो यहाँ पर आपको फेस डिटेक्शन का जो आइकन दिखाई दे रहा है वो अगर रखना चाहते हो तो क्लिक रखिए, नहीं तो मत रखिए। जो जो आइकन यहाँ से आपको ऑन स्क्रीन पर लाना है तो वो ला सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, उसके बाद में फ़ोटो सेटिंग है। फ़ोटो सेटिंग आप सभी को पता ही है, नॉर्मल है, कुछ खास नहीं है। चलो हम वीडियो सेटिंग पर क्लिक कर देते हैं। वीडियो सेटिंग पर करते हैं तो ऊपर ही ऊपर आपको रेजोल्यूशन का ऑप्शन मिल जाता है। तो जो भी रेजोल्यूशन आपको रखनी है, आपको मतलब फुल एच डी रखना है या एच डी रखना है, फोर के टू के, वो यहाँ से इजीली आप चूज़ कर लीजिए, उसमें कुछ खास नहीं है। यहाँ पर अच्छा सिस्टमेंट दिया है वीडियो स्टेबलाइजेशन का, ये आपको ऑन रखना है। ये रखना है कि आपकी मतलब जब भी वीडियो रिकॉर्ड करो तो थोड़ा बहुत हाथ हिले तो आपकी वीडियो मतलब स्मूथ रहेगी, मतलब आपकी वीडियो में वो सेकपन नहीं दिखाई देगा। तो ये आप ऑन रखिए। उसके बाद में यहाँ पर आपको वीडियो फॉर्मेट फाइल का मिल जाता है, इसको आप बाई डिफ़ॉल्ट रहने दीजिए। यदि आपको इनमें से कोई चीज़ की ज़रूरत है तो आप अकॉर्डिंग अपने जो भी अपने हिसाब से कर सकते हो। उसके बाद में यहाँ पर है मैक्सिमम ड्यूरेशन, मतलब जो भी वीडियो आप कर रहे हो वो कितनी की, मतलब तीन सेकंड, दस सेकंड, मतलब पंद्रह मिनट, एक घंटे की, जो भी यहाँ से आप मतलब इसका टाइम सेट कर सकते हो। उसके बाद में अपने इसका ड्यूरेशन रिपीट, ये भी ज़्यादा काम की चीज़ नहीं है, इसको बाई डिफ़ॉल्ट रहने दीजिए। यहाँ पर है मैक्सिमम साइज़, ये भी आप बाई डिफ़ॉल्ट ही रहने दीजिए। ये क्या काम आता है, जैसे मान लो यहाँ पर मैंने पाँच सौ एम बी कर दिया तो जो भी हम वीडियो रिकॉर्ड करेंगे वो पाँच सौ एम बी का होते ही ऑटोमेटिक ये बंद हो जाएगा। तो यहाँ से आप कितनी भी साइज़ ले सकते हो। उसके बाद में रिस्टार्ट मैक्सिमम साइज़, ये आप ऑन रहने दीजिए। उसके बाद में है ऑडियो रिकॉर्डिंग, तो यदि आप जो भी वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हो उसमें यदि आपको ऑडियो नहीं चाहिए तो आप इसको ऑफ कर सकते हो। उसके बाद में है ऑडियो सोर्स, ये चीज़ काम की है। दोस्तों बहुत सारे लोग जो यूट्यूबर वीडियो बनाते हैं तो वो बाया बोया का माइक यूज़ करते हैं, तो उनका जो मेन कैमरा होता है उसमें बोया का माइक बहुत सारे फ़ोनों में काम नहीं करता है। तो यहाँ से आप मतलब एक्सटर्नल माइक के ऊपर आकर ये एनेबल ऑप्शन कर दोगे तो आपका क्या बोया का माइक इस ऐप के अंदर काम करेगा। और बोया कंपनी तो खुद यही कहती है कि आप ओपन कैमरा यूज़ कीजिए, हमारा उसमें ही ये माइक काम करता है। तो ठीक है दोस्तों, बहुत सारे लोगों का जो कमेंट भी थी इस टाइप की कि हमारा माइक काम नहीं करता, तो वो इस ऐप के ज़रिए आप करा सकते हो। उसके बाद में है ऑडियो चैनल्स, तो इसके अंदर मतलब क्या है, जो मेमो और स्टेरियो आवाज़ रहती है, जैसे एम्पलीफायर होता है उसमें जो मतलब लेफ्ट राइट का सिस्टमेंट होता है वही चीज़ें यहाँ पर रहती है। तो ठीक है दोस्तों, अगर आपका कोई म्यूजिक से रिलेटेड है तो स्टेडियो स्टोरियो कर सकते हो, नहीं तो भाई डिफ़ॉल्ट रहने दीजिए। यहाँ पर स्क्रीन लॉक है, तो ये ऑफ रहने दीजिए। उसके बाद में वीडियो सबटाइटल है, इसकी कोई ज़रूरत नहीं है, सब लोगों को पता ही है। उसके बाद में है बिट रेट, तो बिट रेट के ऊपर हम करते हैं तो बिट रेट जैसे मीडियम अगर आपको रखना है तो इसके लिए आप सिक्सटी रखिए, जो आपकी मतलब एकदम मीडियम क्वालिटी की वीडियो बनेगी, कोई भी दिक्कत नहीं है। यदि आपको मतलब कुछ ज़्यादा चाहिए तो आप अपने प्रोजेक्ट के अनुसार यहाँ पर सेट कर सकते हो, लेकिन बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पर सिक्सटी एम बी पी एस ठीक है। उसके बाद में फ्रेम रेट, फ्रेम रेट के अंदर भी आपको बाय डिफ़ॉल्ट है, बाकी आपको यहाँ पर सिक्सटी कर लेना है। यदि आपको ज़्यादा चाहिए तो एक सौ बीस भी कर सकते हो और सौ भी कर सकते हो, बाकी सिक्सटी सिक्सटी रख दीजिए। ये चीज़ आपको वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर में जाते हो तो फ्रेम रेट, बिट रेट ये चीज़ें मिल जाती है, तो उससे काफ़ी अच्छी रियलाइजेशन में आपकी अच्छी वीडियो बन जाती है, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद में यहाँ पर है फोर से फोर के, तो यहाँ पर इनेबल कर दीजिए। अगर आपका फ़ोन के अगर आपका फ़ोन फोर के सपोर्ट करता है तो यहाँ से इनेबल को रख दीजिए। उसके बाद में सर्किल चेक, ये आप स्कोप रहने दीजिए। यहाँ पर है फ्लैश विथ वीडियो रिकॉर्डिंग, तो ये सारी चीज़ें आपको वहीं पर भी मिल जाती। तो ठीक है दोस्तों, ये तो थी कुछ उसकी मुख्य सेटिंग। यदि इनमें आपको कोई दिक्कत आती है कोई भी तरह की अगर रिकॉर्डिंग में या सेटिंग में, तो आप नीचे ज़रूर कमेंट कीजिए ताकि मैं नेक्स्ट वीडियो और बना पाऊँ।